पर विश्विंदू परिश्द एर बजलत थे करना है यही मसले का सबसे बडल है यह अगर करना है अपने देश्ट का का हाँ करना है अपने देश्ट के लिए मरने का जज़बर रख्ते हो तो आज उटकर खड़े हो जाओ जलित और मुस्लिम तमाम को मुताहिद करो तमाम के तमाम मुताहिद होंगे तो हम तीसरा मोर्चा बन सकते हैं और बराबर सिलराई लग सकते हैं मिल्लत को जलितों को अपना काम खुद करने की ताकत और सलाहियत अपने अंदर पैदा करनी चाहिए महताजी का तो उतार दो और आज तो हमें कॉंग्रेस में महताज समझा हुआ है कि जाएंगे कहां हमें ये बताना है कि हम महताज नहीं आए हम महताज नहीं आए बर्दाश करते आए हैं खुद बंग मारते थे कहते थे मुसल्मानों ने मार दिया और कॉंग्रेस वाले हमें गिरफ़तार करते थे हमारे बच्चों पर आतंग बाद का इजाम लगाया जाता था हमारे बच्चों का जूटा इंकार पर किया जाता था ये सारी तक्लीफे हमने देखिया है जेली हैं बरदाश्ट किया है अपरताश करते रहे हैं इजहारे तक्लीफ का वक्त है सबसे पहले मैं मुबारखबाद पेश करता हूँ मुस्लिम मजिसे बशावरत को कि उन्होंने इतना अहम प्रोग्राम रखा हिम्मद जुटाई और तमाम लोगों को यहाँ जमा किया और मुबारखबाद के मस्तहिक आपके कॉर्डिनेटर्स और केम्पेंपार्टर्स भी मुबारखबाद के मस्तहिक है जो इन्होंने इसमें बढ़ चड़कर इस्सा लिया लेकिन सारी गुफ्तुगों सुनने के बाद मैं इस नसीजे पर पहुचा हूँ के मसाइल का जिक्र सबने किया है परेशानी सबने बयान की है लेकिन कोई हल की तरफ नहीं जा सका सबसे बड़ा मस्तला है वाइलेंस इंडिया का और हिंदुस्तान का ये जो सबसे बड़ा मस्तला है इसका हल क्या हो सकता है हमारे जहासाब ने तो मुझे और ज्यादा खौफ जदा कर दिया कि उन्होंने कहे दिया कि भाई इसका तो कोई हल है ही नहीं अगर करने पे आ जाए तो क्या नहीं हो सकता वाइलेंस इसलिए है क्योंके वोटों की राजनीती हो रही है आज मैं कहता हूं कि 2024 की सब को फिक्र है L packs लेकिन 2024 में करना क्या है ये फिक्र किसी को नहीं आए हर आदमी कह रहा है कि वोट देना है जो भाषिय जन्ता पार्टी से नाराज है वो ये कह रहा है कि किसी सुरत से इनको जाना है कुछ भी हो इनको हराना है लेकिन मैं आप से पूछता हूँ सवाल है मेरा कि आपने नरेदर मोदी के NDA के दस साल देख लिए और इससे पहले UPA के मनमोहन सिंग के दस साल आपने देखे मैं आप से कहता हूँ इन दोनों दस सालों पूरे आज़ादी से बात किया है आज तक की बात मैं नहीं करता इन दो दस सालों का अगर तज़िया करने आप बैटेंगे तो ये पाएंगे कि उस UPA सरकार के पीछे भी RSSS का हाथ था वोही देश चलाने का काम कर रहे थे और इस NDA के सरकार के साथ भी पूरा पूरा उनका हाथ है और वोही सरकार चलाने का काम कर रहे हमें RSSS विजविन्दू परिशद और बजरटल का इलाज तलाश कर रहे हैं यही मसले का सबसे बड़ा हल है हमें बहुत बड़ी ताकत है हमारी लेकिन हमें बाटा गया है तुम मुसल्मान हो तुम दलित हो तुम पिछड़े हो अगर हम तमाम मुत्तहिद होकर आज खड़े हो जाएं तो ना एंटिया हमारे मुकाबला कर सकती है और ना यह इंटिया वाला कर बंतर हमारे मुकाबला कर सकता है अगर करना है अपने देश का काम करना है अपने देश के लिए मरने का जद्बर रखते हो तो आज उठकर खड़े हो जाओ जलिद और मुस्मिम तमाम को मुत्ताहिद करो तमाम के तमाम मुत्ताहिद होंगे तो हम तीसरा बोड़चा बन सकते हैं और बराबर के लड़ा ही लड़ सकती है अगर ये हिम्मत है तो इस किस्म के इजलास का कोई मतलब है और अगर ये हिम्मत नहीं आए तो मैं समझता हूँ कि चाहे इंडिया के साथ चले जाओ चाहे इंडिया के साथ चले जाओ यूं समझ लो कि तुम RSS के ही साथ जा रहे हो तो RSS के साथ अगर जाना है तो आप लोग जाने लेकिन हमने ये तैट हिया है कि इंशालला किसी भी गीमत पर हम RSS को मदबूत नहीं होने देंगे कॉंग्रेस के जीतने से भी RSS मदबूत होगी और भरती जन्ता पार्टी के जीतने से भी RSS मदबूत होगी हम दलिस है OBC है, मैनौर्टीज है ये तमाम लोग अगर मिलकर मुताहिद होकर खड़े हो जाएंगे देश प्रेम की भावना से अगर खड़े हो जाएंगे तो मैं नहीं सबचता हूँ आप अगर लड़ने की हम्मत रही है मैं तो इतनी हम्मत रखता हूँ कि अलहम लोग मुत्ध होने का वादा करें इमानदारी का वादा करें तो इंशालला तीसरा मोर्चा बनाया जा सकता है लेकिन अगर तीसरा मोर्चा नहीं भी बनाया जा सकता तो इतना जरूर किया जा सकता है कि हम अपना एक मुतहिता बहाद बनाए और कम से कम अपनी शर्टों में ये रखे कि अब हमने तुम्हारा जंटा नहीं उठाना है हमें कम से कम पचास सिक्ट चाहिए हम खुद जाके अपना काम मिल्लत को दलितों को अपना काम खुद करने की ताकत और सलाहियत अपने अंदर पैदा करनी चाहिए मुताजी का तौक उतार दो और आज तो हमें कांग्रेस ने मुताज समझा हुआ है कि जाएंगे कहां हमें ये बताना है कि हम मुताज नहीं आए हम महताज नहीं आए हम इस बार दोहजार चौबिश हिंदुस्तान के लिए भहत ऐहम है इसको गहर जिम्मेदारी से अगर नजरन्दास कर दिया इसकी एहुमियत को नजरन्दास कर दिया हिंदुस्तान के मुसल्मानों का भी मस्तक्मलता होना है इस 2024 में और हिंदुस्तान किस राह पर जाना है हिंदुस्तान कैसा हिंदुस्तान बनना है ये भी 2024 में तैय करना है इसलिए मेरे भाईयो किसी बहकावे में आने की जरूरत नहीं है किसी का जटा उठाने की जरूरत नहीं है एक बार देश प्रेम की भावना से हमें अपना देश पाश साल के लिए किसी को देना है ठेगे पर देना है हमें उनसे बात कर दी चाहिए अपना टेंदर दो पाश साल का एजेंडा बताओ रूट मैं बताओ कैसे चलाओंगे पाश साल क्या बजरंग दल के खुंदे विश्वित में परिश्चत के खुंदे इसी तरह तहस्त कर्दी भैलाते रहेंगे एक हजार सवाल हमारे पास कॉंगरेस से भी है एक हजार सवाल हमारे पास बीजेपी से भी है लेकिन अब मैं ये समझता हूं कि सवाल करने का वक्त नहीं रहा हमने उनको भी आज़माया है हमने इनको भी आज़माया है अब वक्त है हमें अपने आप को आज़माने का अपनी ताकत का मगहरा करने का इसलिए मैं कहता हूँ S.C. O.B.C. सब्सक्राइब आज़माया है मैज़र्टी तमाम लोग मुतहिद होकर खड़े हो जाओ इसलिए इसलिए बड़ी ताकत बनोगे कि भारती जन्ता पार्टी और कांग्रेस तुभारा मुकाबला नहीं कर सकते आखिर में एक बात कहें कि अभी पर्सो का वाकिया है इंडिया में जो कुछ हो रहा है हमें तो आज़त है बरदाश्ट करते आए हैं खुद बम मारते थे कहते थे मुसल्मानों ने मार दिया और कांग्रेस वाली हमें गिरफ्तार करते थे हमारे बच्चों पर आतंगवात का इज़ाम लगाया जाता था हमारे बच्चों का जूटा इंकाल्टर किया जाता था ये सारी तक्रीफे हमने देख ही है जहली हैं बरदाश्ट किया है और बरदाश्ट करते रहे हैं लेकिन पाकिस्तान में जो कुछ हुआ दो रोस पहले ये बरदाश्ट नहीं किया जाएगा पाकिस्तान को हम चेता देना चाहते है कि अपने बलकी मैनुर्टी के साथ इंसah करो उनके ओपर जल्म नहीं होना चाहिए अगर उनके उनके जल्म किया जाएगा तो तुम्हारा घ्राओ किया जाएगा तुम्हारा बाइकार्ट किया जाएगा हिंदुस्तान से तुम्हारी M.S. की खंद कराई जाएगी इसाईयों के साथ बहुत बड़ा जल्म किया बाइबल को जलाया गया मैं यह कहता हूँ कि कुरान की बेहरमती अगर सुईडन में की गई है तो पाकिस्तान में बाइबल को जलाने से क्या उसका इजाला हो जाएगा क्या कुरान की खंद बढ़ जाएगी कुरान की जो खंद है वो अपनी जगा है और मुसल्मान हमारे यहां इसलाम में बदला लेने का कोई तरीका नहीं है हमें बनला नहीं लेना चाहिए और हमें तमाम किताबों का इसराम करना चाहिए बाइबल भी हमारी किताब है इसाले सलाम भी हमारे नभी है हम सबका इसराम करते हैं सबकी इज़त करते हैं तमाम धर्मों को हम इसराम देना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हमारे मजभब में किसी कि मनाफरत ना की जाए हिंदुस्तान, जिंदाबाद और मुस्ली मजलिसे मशावरत पाहिंदाबाद अस्राम अलेकुम